हेलो दोस्तों दोस्तों Nifty लगातार अपने एक के बाद एक नए all time high छू रही है, तो काफी लोग कंसर्न्ड है कि अभी उनको Stock Market में पैसा लगाना चाहिए या अभी उनको मार्केट में पैसा नहीं लगाना चाहिए। क्या लगता है मुझे कि आने वाले टाइम में मार्केट एक मेजर करेक्शन की तरफ बढ़ रही है, क्या Nifty अभी ओवर वैल्यूड हो चुकी है? तो दोस्तों सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि क्या इस लेवल पे Nifty अब ओवर वैल्यूड हो चुकी है या नहीं हुई है। तो दोस्तों किसी भी कंपनी की वैल्यूएशंस को समझने के लिए जो सबसे अच्छा इंडिकेटर होता है वो होता है उसका price to earning ratio. Price to earning ratio दोस्तों किसी भी स्टॉक का ये बताता है कि वो जो उसका मार्केट में अभी प्राइस चल रहा है उसके बेसिस पे उसकी अर्निंग कितनी है, यानी कि वो कितना सस्ता या महँगा दिख रहा है मार्केट में। और प्राइस टू अर्निंग रेशियो जितनी कम होती है उतना सस्ता एक स्टॉक माना जाता है। तो दोस्तों यहां पर हम एक बारी year on year, month on month Nifty की पीई रेशियो देख लेते हैं। तो अगर आप यहां पर Nifty की पीई रेशियो देखेंगे तो Nifty की पीई रेशियो अभी सितंबर 2021 में 26.59 के आसपास की चल रही है। और दोस्तों अगर हम पिछले 3-4 सालों में यहां पर देखते हैं तो ये काफी कम लेवल का आपको दिख रहा है Nifty के जो अभी लेवल चल रहे हैं। सितंबर 2017 में Nifty इस लेवल पर चल रही थी अगर हम पीई रेशियो की बात करते हैं। यानी कि दोस्तों इसका मतलब ये हो जाता है कि Nifty जो ऊपर गई है उसका वन ऑफ the reason ये है कि जो Nifty 50 की 50 कंपनीज हैं उनकी अर्निंग्स भी लगातार बढ़ रही है। ये एक बहुत ही पॉजिटिव बात है। अर्निंग्स बढ़ने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि इसकी वैल्यूएशंस ऐसे ही हवा में बढ़ रही है हर स्टॉक की, उनकी अर्निंग्स बढ़ रही है और उसका इफेक्ट उनके stocks में आ रहा है। तो ये एक पॉजिटिव रीजन है जिसकी वजह से Stock Market अभी ऊपर जा रही है। क्योंकि दोस्तों यहां पर आपको समझना है कि अर्निंग्स क्यों बढ़ रही है। उनकी अर्निंग्स बढ़ने का भी रीजन है लिक्विडिटी। लिक्विडिटी मैंने आपको कई बार अपनी वीडियोस में बताया कि लिक्विडिटी लगातार मार्केट में काफी अच्छी चल रही है। लगातार फेड के इंटरेस्ट रेट कम होने की वजह से लोगों के पास बहुत सारा पैसा आ रहा है। अब ऐसा क्यों होता है कि अगर फेड इंटरेस्ट रेट कम कर देता है, इंडिया की गवर्नमेंट इंटरेस्ट रेट कम कर देती है, तो लोगों के पास पैसा ज्यादा आ जाता है। तो दोस्तों आप ये समझिए, जिन लोगों के पास उस वक्त लोन होते हैं उनकी इंटरेस्ट कॉस्ट कम हो जाती है और इसकी वजह से लोगों के हाथ में जो पैसा बचता है वो ज्यादा बचने लगता है। इसकी वजह से उनकी परचेजिंग पावर बढ़ जाती है और किसी भी अगर बंदे की परचेजिंग पावर बढ़ती है तो वो जाकर सामान खरीदता है, ज्यादा से ज्यादा वो खरीदता है और वो आपको कंपनी की अर्निंग्स में दिखने लगता है। तो यही एक सर्कल है जिसकी वजह से आरबीआई जब भी इकोनॉमी गिरने लगती है इंटरेस्ट रेट कम कर देता है। तो यहां पर वही चीज दिख रही है कि कंपनी की अर्निंग्स बढ़ रही है। उसका दूसरा रीजन ये भी है कि अगर आप देखेंगे अगर इंटरेस्ट कॉस्ट कम होती है तो कंपनीज की भी एक मेजर कॉस्ट बचती है। जो कंपनीज काफी ज्यादा लोन लेकर अपने बिजनेसेस चला रही होती है उस कंपनी की भी इंटरेस्ट रेट काफी ज्यादा कम हो जाती है, जिसका इंपैक्ट उनकी अर्निंग्स पे आता है।
इसकी वजह से कंपनी की अर्निंग्स भी बढ़ने लगती है। तो दोस्तों इंटरेस्ट रेट कम होने की वजह से ये सारा इंपैक्ट पड़ता है, जिसकी वजह से अब अर्निंग जो है कंपनीज की वो अच्छी हो रही है और उसका इंपैक्ट आपको nifty में दिख रहा है। तो इस चीज से हमें ये चीज समझ आ गई कि nifty अभी ओवर वैल्यूड नहीं है। अगर हम इसको over the years PE ratio से यहां पर कंपेयर कर रहे हैं, पिछले चार पांच साल की हमने अभी पीई रेशो देखी है तो हम देख सकते हैं कि 2017 सितंबर की लेवल्स पे पीई चल रहा है। अब दोस्तों जब भी इंटरेस्ट रेट कम होते हैं तो उसका डुअल इंपैक्ट आता है। पहला इंपैक्ट तो हमने डिस्कस कर लिया कि लोगों की परचेजिंग पावर बढ़ती है, लेकिन दूसरा इंपैक्ट इसका यह होता है कि जो लोग सेव करते थे अभी तक फिक्स्ड इंस्ट्रूमेंट्स में, यानी कि पीपीएफ में या आप मान सकते हैं एफडी में सेव करते थे या और भी जितने भी फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट वाले इंस्ट्रूमेंट्स थे वहां पर जितने भी लोग सेव करते थे, अब उनको वहां पर रिटर्न अच्छी नहीं मिल रही है। इसकी वजह से वो जितने भी लोग हैं, एटलीस्ट जो इंडिया में हैं, वो लोग भर भर के पैसा Stock Market में डाल रहे हैं। इसका आप लेटेस्ट डेटा अगर मैं आपको शेयर करता हूं तो आप देख सकते हैं अगस्त में जो एसआईपी इनफ्लोज हुआ है वो 9900 करोड़ का हुआ है। आज तक सबसे ज्यादा ये इनफ्लोज है एसआईपी के। एसआईपी के सिर्फ अगस्त में 25 लाख के अराउंड नए अकाउंट्स खुले हैं और इसके साथ साथ आप ये भी देख सकते हैं कि जो अब एसआईपी के ओपन अकाउंट्स हैं वो 4.32 करोड़ के आसपास हो चुके हैं। तो दोस्तों अभी भी लगातार लोग भर भर के मार्केट में पैसा डाल रहे हैं। रिटेल इन्वेस्टर की जो पार्टिसिपेशन है वो काफी अच्छी हो चुकी है अब Stock Market में। तो दोस्तों इन चीजों से आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी कि Stock Market क्यों इतना ज्यादा ऊपर हो रहा है और इतना ज्यादा ऊपर जाने के बावजूद भी क्यों अभी Nifty Overvalued नहीं हुआ है। अब दोस्तों बात आती है कि क्या आने वाले टाइम में कोई मेजर करेक्शन मार्केट में होने वाला है। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया, अभी ये सारा डेटा दिखाया है, इन डेटास को देखकर मुझे नहीं लगता कि रिसेंट में कोई बहुत भारी करेक्शन मार्केट में होने वाली है। हो सकता है थोड़ा कंसोलिडेट करे मार्केट इस लेवल पे, लेकिन कोई बहुत बड़ा क्रैश यहां पर मार्केट में नहीं आने वाला है। ये चीज मैं आपको बहुत लंबे टाइम से बोल रहा हूं, जब nifty 13,000 पे थी मैं तब से आपको बोल रहा हूं कि आपको इतना घबराने की जरूरत नहीं है nifty में, क्योंकि ये लगातार जो डेटा मैं आपके साथ शेयर करता हूं टाइम टू टाइम, उससे हमें यही पता चलता है कि कोई मेजर क्रैश मार्केट में नहीं आने वाला है। छोटा मोटा करेक्शन तो देखिए मार्केट में चलता रहेगा, लेकिन कोई मेजर क्रैश यहां पर नहीं आने वाला है। लेकिन दोस्तों आपको हमेशा अपने जो पोर्टफोलियो है उसको डाइवर्सिफाई रखना है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। मैं हर बार आपको ये चीज बोलता हुआ आ रहा हूं, आपको डाइवर्सिफिकेशन रखना बहुत जरूरी है in terms of market cap, यानी कि लार्ज, मिड और स्मॉल कैप में कितनी आप डाइवर्सिफिकेशन रखते हैं। उसके साथ साथ आप इक्विटी के अलावा किन किन इंस्ट्रूमेंट्स में पैसा लगाते हैं, डेट इंस्ट्रूमेंट्स में, गोल्ड में, कैश में आप कुछ अपना इमरजेंसी फंड रखते हैं, तो ये पूरी आपको अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग करके चलना जरूरी है। हालांकि अगर हम Stock Market की बात करते हैं, अभी कोई मेजर करेक्शन मुझे नहीं लगता रिसेंट में आने वाला है। मेरी तरफ से दोस्तों आज इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं आप सबके वो सवालों का मैं जवाब दे पाया हूं कि क्यों मार्केट अभी इतनी अच्छी हाई पे चल रही है और आने वाले टाइम में मुझे क्या लगता है Stock Market के बारे में। अगर आपको ये वीडियोस मेरी हेल्पफुल लगती हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को भी लाइक जरूर कर दें। धन्यवाद।